हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपने pm kisan samman nidhi yojna में ऑनलाइन आवेदन किया है और अगर आपका पेमेंट कभी भी आया नहीं है, अगर आप इंतजार कर रहे हैं कि हमारा पेमेंट 2000 वाला कब आएगा, जो pm kisan samman nidhi yojna में सभी किसानों को तो दो हज़ार रुपये आते हैं, अगर आपका एक बार भी नहीं आया है तो फ्रेंड आपने जो ऑनलाइन आवेदन किया है वो कहीं पर रिजेक्ट तो नहीं हो गया है या पेंडिंग में है या जो भी है, अगर आप उसको चेक करना चाहते हैं कि अगर रिजेक्ट हुआ है तो क्यों हुआ है, पूरा डिटेल अगर आप देखना चाहते हैं तो उसको कैसे चेक करेंगे, इस video में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, pm kisan samman nidhi yojna में अगर आपने आवेदन किया है, अगर वो रिजेक्ट हो गया है, अगर आप जानना चाहते हैं कि क्यों रिजेक्ट हुआ है तो चलिए मैं आपको बताता हूं। तो फ्रेंड, सबसे पहले आपको अपने MOBILE या LAPTOP का कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर लेना होगा और वहां पे टाइप करना होगा pm kisan. pm kisan लिख करके आपको सर्च कर देना होगा और यहाँ पे सबसे ऊपर ही आ जाएगा P M Kisan dot G O V dot in, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं pm kisan samman nidhi yojna के पोर्टल पे आप आ जाएंगे। यहाँ पर कई सारे ऑप्शन हैं, ऊपर देख सकते हैं फार्मर कॉर्नर और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। लेकिन फ्रेंड आपको क्लिक करना होगा, देख सकते हैं यहाँ पे status of self registered farmer या सीएससी फार्मर, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डाल देना होगा और ये जो कैप्चा लिखा है उसको यहाँ पे डाल देना होगा। डालने के बाद आपको सर्च पे क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैं जल्दी से आधार नंबर कैप्चा डाल के सर्च पे क्लिक कर दे रहा हूँ। सर्च पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं फार्मर एप्लीकेशन स्टेटस। तो यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं फार्मर का नेम यहाँ पे आ जाएगा, फादर नेम यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर। आधार नंबर का लास्ट का 4 डिजिट यहाँ पे शो कर रहा है। MOBILE नंबर का देख सकते हैं लास्ट का 4 डिजिट यहाँ पे शो कर रहा है। अकाउंट नंबर का भी लास्ट का 4 डिजिट यहाँ पे शो कर रहा है। आईएफएससी कोड भी यहाँ पे दिखा रहा है और स्टेट उत्तर प्रदेश डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे कुशीनगर। रजिस्ट्रेशन डेट लिख रहा है कि 3/11/2019 को। यहाँ पे रीजन फॉर रिजेक्शन, यहाँ पे क्यों रिजेक्ट हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं लिख रहा है डॉक्यूमेंट नॉट अपलोड और यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटस यहाँ पे रिजेक्टेड बाय डिस्ट्रिक्ट। तो डिस्ट्रिक्ट से ही यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया है क्योंकि यहाँ पे इन्होंने डॉक्यूमेंट को अपलोड नहीं किए थे। तो फ्रेंड जहां पर भी ये ऑनलाइन आवेदन करवाए थे वो, वो बंदा गलती किया होगा, वो इनका डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड नहीं किया होगा, इस कारण से इनका जो है वो यहाँ पे रिजेक्ट हो चुका है। तो फ्रेंड अगर आप भी pm kisan samman nidhi yojna में अगर आपने आवेदन करवाया है कहीं पे तो आप अपना आधार नंबर डाल करके चेक कर लीजिए कि वो रिजेक्ट हुआ है तो किस कारण से रिजेक्ट हुआ है, आप पूरा डिटेल देख सकते हैं। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से आप चेक कर सकते हैं, आप अपना भी चेक कर सकते हैं या किसी और का भी चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।